इंडिया बर्सेस इंग्लैंड के लाइब टेस्ट मैच में दिखा रिडिकुलस ड्रामा जिसे देकर डगाउट में बैठे सूबमन गिल और यसस्वी जैसवाल अपनी हसी नहीं रोप पाए जी हाँ दोस्तो भारत रिंगलैंड के बीच खेला गया पंच टेस्ट मैचों की स्रीच का पहला मुकाबला जिसमें भारती टीम को इंगलैंड ने सर्मनाक हार दिया इस मैच की दूसरी पारी में भारती खिलाडियों ने अच्छा पर्फॉर्म नहीं कर पाया जिसे की टीम इंडिया 28 रनों से हार गई और ऐसा पहली बार हुआ जब भारत 100 से ज्यादा रनों का बढ़त लेने के बाद भी हार गई टीम इंडिया की दूसरी पारी में बैटिंग के दोरान एक रिडिकुलर्स ड्रामा भी देखने को मिला जब इस ट्रैक पर खड़े बलेबाद स्रैस अयर मवजूद थे तो गैंद बाजी कर रहे जो रूट ने ये ड्रामा कर दिया हुआ ऐसा कि अयर बॉल को खेलने के लिए लेग स्टम से बाहर चले गई तब ही आचानक रूट ने अपना प्लान बदल लिया और गैंद को डाला ही नहीं अयर गैंद का इंतिजार करते रहे जए मैदान पर घटे इस ड्रामे को देखकर डगाउट में बैठे सूबमन गिल और यससवी जैसवाल अपनी हसी नहीं रूप पाए और डगाउट में हसते हुए नजर आए